अफवाहों से बचें, ये बातें झारखंड के डीजीपी ने कही। नमस्कार, टाइम फैक्ट न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रतिमा भारद्वाज। असामाजिक तत्वों द्वारा अफवाहें फैलाई जा रही है। अगर आप इस तरह की अफवाहें सुन रहे हैं तो नज़दीक के थाने में या किसी भी प्रशासन की अधिकारी को रिपोर्ट करें। वैसे क्रिमिनल तत्व जो समाज के नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, उन्हें हम चिन्हित कर कठोर से कठोर सजा देने का काम करेंगे।
तत्वों द्वारा अफवाहें फैलाई जा रहा है। तो हम पुनः सबसे अनुरोध करना चाहूँगा कि ये अफवाहों पर बिल्कुल ध्यान नहीं दें। कुछ बात अगर आप सुनते हैं तो आप नज़दीक के थाने या जो भी प्रशासनिक पदाधिकारी है उनको सूचना देकर उनको कंफर्म हो जाए। इस टाइप का अफवाहों पर ध्यान देकर आप अपना जान को, अपना समाज को नुकसान नहीं पहुँचावे बिल्कुल। जैसा कोई घूम रहा है, ऐसा फैला रहा है, कोरोना फैलाने की कार्रवाई हो रही है, ये सब बिल्कुल ही झूठ है। और वैसे क्रिमिनल तत्व जो समाज को नुकसान पहुंचाना चाहता है उनके द्वारा ये साजिश रचाया जा रहा है और उनको हम लोग पहचान भी रहा है। और पहचानने की कार्रवाई में जब पहचान में आएगा तो पकड़कर बहुत ही कठोर कानूनी कार्रवाई होगी उन लोगों पर।
सर कल
अभी सत्रह अट्ठाईस लोगों पर जो देखिए केस इसलिए हुआ कि जो टूरिस्ट वीसा में यहाँ पर भारत में आकर धार्मिक अनुष्ठानों में जो भाग लिया था वो वीसा रूल्स और फॉरेनर्स एक्ट के अंतर्गत आपराधिक मामला है, उसमें दर्ज किया गया। अभी वो लोग क्वारंटाइन में है। जैसा क्वारंटाइन अवधि पूर्ण हो जाएगा, जब स्वास्थ्य विभाग बोलेगा कि इनको क्वारंटाइन से निकाला जा सकता है, तब उनको हम लोग कोर्ट में प्रोड्यूस करेंगे, जेल भेजेंगे।
सर लॉकडाउन के उल्लंघन के कितने मामले आए हैं?
सर वो जो सर जो उसी वापस उसी बारे बात करते हैं अगर हिंदपीढ़ी वाले मामले को जो थूकने वाली बात आई थी तो जांच रिपोर्ट क्या आया सर?
अभी तक
जांच में क्या कुछ गलत क्योंकि कमेटी गठित की गई।
तो नहीं नहीं, अब, अब जांच रिपोर्ट का बात, जांच तो चल रहा है। हम लोग पहले वो जिस पर थूकने की बात हो रहा है उसको खोज रहा है, वो है, वो है कौन? उनको जो आरोप लगा रहा है उनको बोले ना कि जो वो जिन पर थूका गया उस आदमी को सामने लाए तब जांच आगे बढ़ेगा।
सर लॉकडाउन उल्लंघन के कितने मामले दर्ज हुए हैं? कुछ अंदाजन या कोई ऐसी आंकड़े हो?
अरे लॉकडाउन उल्लंघन का तो लगभग अभी अंदाज़ा बोलना तो ठीक नहीं होगा, सैकड़ों में हुआ, कम से कम 450 तक का हुआ था, जिसमें लगभग five five fifty five sixty persons पर प्रोसिक्यूशन हम लोग लॉन्च किए थे। और ये जो हेट स्पीच, मतलब सोशल मीडिया में एक दूसरा समुदाय के प्रति ये दुष्प्रचार करना, नहीं तो समाज में एक दंगा फैलाने की कोशिश करना, इस टाइप का सारे चीज़ों का कुल 41 केस दर्ज हुआ अभी तक।